हेलो दोस्तों, Quick IAS में आपका स्वागत है। UPPCS का पेपर जो है 14 मई को है और यूपीएससी का पेपर 28 मई को है और बिहार का पेपर सितंबर में है। तीनों एग्जाम को रख करके, ध्यान में रख करके Current AFFAIRS हम डेली हमारे चैनल द्वारा आपको उपलब्ध होता रहेगा। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह के आपको Current AFFAIRS daily मिलते रहेंगे और Current AFFAIRS आपको डेली मिलते रहेंगे तो आपके ऊपर बर्डन नहीं रहेगा, आप लगातार पढ़ते रहेंगे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी आप सब्सक्राइब वो लाइक कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक इसी वीडियो के कमेंट में मैं शेयर कर दूंगा। चलते हैं पहले Current AFFAIRS की ओर। वैश्विक पहल मीरा किस फसल से संबंधित है? अगर आपसे एग्जाम पूछा जाए कि मीरा एक पहल शुरू की गई है, किस फसल के लिए शुरू की गई है, तो ये बाजरा के उत्पादन के लिए शुरू की गई है। भारत द्वारा मोटे अनाजों की खपत और उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए मीरा नामक एक नई पहल की शुरुआत की है। Millet International Initiative for Research and Awareness, ठीक है। तो मीरा का ये फुल फॉर्म है और मीरा नामक योजना शुरू की गई है। पहल किसके लिए शुरू की गई है? तो ये बाजरा उत्पादन के लिए शुरू की गई है। और 2023 को भारत के कहने पर संयुक्त राष्ट्र संघ ने मोटे अनाजों का वर्ष घोषित किया है। तो मोटा अनाज कौन होता है? बाजरा, ज्वार, मक्का, रागी, इसको मोटा अनाज कहते हैं। और मोटे अनाज का वर्ष कब मनाया जा रहा है? 2023 में मनाया जा रहा है, याद रखिएगा। और ये है आपका बाजरे की खेती का एक मैप दिखाया गया है। बहुत सारे बच्चे फसलों को नहीं पहचान पाते हैं, तो इसी बहाने वो पहचान लेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, पहली बार मालाबार बहुपक्षीय सैन्य नौसैनिक अभ्यास 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये ऑस्ट्रेलिया करेगा, याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया में पहली बार मालाबार बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास हो रहा है और नौसैनिक अभ्यास ये ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है। और याद रखिएगा कि मालाबार जो प्रत्येक वर्ष सैन्य अभ्यास होता है, नौसैनिक अभ्यास होता है, उसमें चार देश हैं, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। यही क्वाड के भी देश हैं और यही मालाबार के भी देश हैं। तो ये याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पूछा जाएगा कि मालाबार सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में होता है, तो मालाबार सैन्य अभ्यास भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका, चार देशों के साथ होता है ये, और बारी बारी से हर देशों में होता है और पहली बार ये ऑस्ट्रेलिया में होने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत द्वारा किस देश के साथ real time payment system linkage की लॉन्चिंग की गई है? तो सिंगापुर के साथ की गई है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास धर्म रक्षक आयोजित किया गया है? तो जापान के साथ किया गया है। जापान के साथ भारत ने धर्म रक्षक नामक सैन्य अभ्यास शुरू किया है। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इनको आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र किस शहर में बनाया जाएगा? तो दिल्ली में। दिल्ली में मेट्रो के ज्ञान के लिए, मेट्रो के नॉलेज के लिए एक सेंटर बनाया जा रहा है और वो सेंटर है नॉलेज सेंटर। नॉलेज सेंटर की स्थापना की जा रही है दिल्ली में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, फरवरी 2023 में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो दुबई में किया गया था। वर्ल्ड गवर्नमेंट ये समिट होती है हर साल, अलग अलग शहरों में होती है। इस बार कहाँ हुई है? दुबई में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिथियम का भंडार का पता कहाँ लगाया गया है? तो जम्मू कश्मीर में लगाया गया है। लिथियम के भंडार का भी पता लगाया गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है कि पूछा जाएगा एग्जाम में कि लिथियम का भंडार का पता कहाँ लगाया गया है, तो वो है आपका जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2023 तक भारत की पहली, दिसंबर 2023 तक भारत की पहली, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2023 तक भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन संचालित करने की घोषणा की गई है, उसका नाम क्या रखा गया है? वंदे मेट्रो। हमारे देश में 2000 दिसंबर 2023 में लक्ष्य रखा गया है कि हम हाइड्रोजन से ट्रेन चलाएंगे और उसका नाम क्या रखा गया है? वंदे मेट्रो, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने किस देश के लिए कुल 4.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? तो वो देश है बांग्लादेश। बांग्लादेश को आईएमएफ ने 4.7 बिलियन की ऋण की मंजूरी दे रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने single use plastic buy bank योजना शुरू की है? तो हिमाचल प्रदेश ने। सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करने के लिए हिमाचल प्रदेश ने इस तरह की योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईरान और किस देश ने ब्रिक्स क्लब में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? अर्जेंटीना। याद रखना, ब्रिक्स देश में, ब्रिक्स एक क्लब है, एक समूह है और ब्रिक्स में चार देश आते हैं, इंडिया, चीन, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका। इन चार देश के अलावा ईरान और अर्जेंटीना ने भी इस क्लब में शामिल होने के लिए आवेदन किया है, लेकिन अभी इसको शामिल नहीं किया गया है। तो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, किस राज्य में साहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो ये त्रिपुरा में शुरू की गई है और त्रिपुरा में अभी इलेक्शन हुआ है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, हैदराबाद के आखिरी निजाम का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? नवाब मीर बरकत अली खान। तो नवाब मीर बरकत अली खान अभी इनका हाल में ही हैदराबाद के निजाम थे, इनका निधन हो गया है। ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। ये बंगाल, ये हैदराबाद के अंतिम निजाम थे ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2023 भारत और किस देश के बीच पहला सैन्य अभ्यास चक्र वन का आयोजन किया गया है? मिस्र। याद रखिएगा, भारत और मिस्र के बीच में पहली बार चक्र वन, चक्रवात वन नामक सैन्य अभ्यास किया गया है। ये याद रखिएगा, उसका नाम रखा गया है चक्रवात वन नामक सैन्य अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में शंघाई सहयोग संगठन फ़िल्म महोत्सव में कौन सी फ़िल्म दिखाई गई है? तुलसीदास जूनियर। शंघाई सहयोग संगठन एक ऐसा संगठन है जिस, जिसका मुख्यालय शंघाई चीन में है और इसकी बैठक 2023 में भारत में होने वाली है और इसके लिए फ़िल्म महोत्सव मनाया गया और कौन सी फ़िल्म दिखाई गई? तुलसीदास जूनियर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भव्य सांस्कृतिक कार्यक्रम Sur Sarita symphony symphony of Ganga किस शहर में आयोजित किया गया? वाराणसी में किया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार किस अफ्रीकी देश ने इबोला रोग के प्रकोप को समाप्त की घोषणा की है? युगांडा। युगांडा में इबोला नामक वायरस फैला था और ये जो है अभी हाल में इसको समाप्त कर दिया गया है और इसके लिए समाप्ति की घोषणा कर दी गई है। और इबोला एक नदी है, उसी के नाम पर ये इबोला वायरस रखा गया है। और ये नदी कहाँ बहती है? कांगो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? लक्ष्मी सिंह को। लक्ष्मी सिंह को जो है यह उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर नियुक्त किया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य देश का पहला फुल डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है? केरल। केरल में, पूरे केरल में फुल डिजिटल बैंकिंग वाला काम शुरू हो गया है। हर काम डिजिटल रूप से होता है, ऐसा करने वाला केरल पहला भारत का राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपशिष्ट से हरित हाइड्रोजन निकालने वाला देश का पहला संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये पुणे में स्थापित किया गया है। हरित हाइड्रोजन बनाने के लिए पहली बार देश में पहला संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? पुणे में। और इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हमारे चैनल द्वारा डेली आपको ट्वेंटी क्वेश्चन Current AFFAIRS के हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलते रहेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर किसी को किसी तरह के क्वेश्चन में डाउट हो तो आप उसको कमेंट में पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको क्विक रिस्पॉन्स आपको दिया जाएगा, बताया जाएगा। Okay, thank you.